लखनऊ में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में करेक्शन का मौका दिया है। ABP Ganga ने इस सबसे पहले दर्शकों को ये खबर दी थी कि बेसिक शिक्षा परिषद अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में संशोधन का मौका देगा। आपको बता दें कि परीक्षा में पास होने के बाद भी अभ्यर्थी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि परीक्षा के समय दिए मोबाइल नंबर में परिवर्तन के चलते अभ्यर्थियों को OTP नहीं मिल पा रहा था। ABP Ganga ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था। परिषद के मुताबिक करीब 6 से 7 हजार ऐसे अभ्यर्थी थे जो मोबाइल नंबर की वजह से आवेदन नहीं कर पा रहे थे। और अब ABP Ganga की खबर पर मुहर लग गई है। बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने इस खबर की पुष्टि की है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब मोबाइल के करेक्शन की इजाज़त दी है। कल रात 12 बजे तक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक लाख छियालीस हजार साठ अभ्यर्थियों ने ये परीक्षा पास की थी। लखनऊ में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में करेक्शन का मौका दिया है। ABP Ganga ने इस सबसे पहले दर्शकों को ये खबर दी थी कि बेसिक शिक्षा परिषद अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में संशोधन का मौका देगा। आपको बता दें कि परीक्षा में पास होने के बाद भी अभ्यर्थी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि परीक्षा के समय दिए मोबाइल नंबर में परिवर्तन के चलते अभ्यर्थियों को OTP नहीं मिल पा रहा था। ABP Ganga ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था। परिषद के मुताबिक करीब 6 से 7 हजार ऐसे अभ्यर्थी थे जो मोबाइल नंबर की वजह से आवेदन नहीं कर पा रहे थे। और अब ABP Ganga की खबर पर मुहर लग गई है। बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने इस खबर की पुष्टि की है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब मोबाइल के करेक्शन की इजाज़त दी है। कल रात 12 बजे तक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक लाख छियालीस हजार साठ अभ्यर्थियों ने ये परीक्षा पास की थी। लखनऊ में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में करेक्शन का मौका दिया है। ABP Ganga ने इस सबसे पहले दर्शकों को ये खबर दी थी कि बेसिक शिक्षा परिषद अभ्यर्थियों कोमोबाइल नंबर में संशोधन का मौका देगा। आपको बता दें कि परीक्षा में पास होने के बाद भी अभ्यर्थी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि परीक्षा के समय दिए मोबाइल नंबर में परिवर्तन के चलते अभ्यर्थियों को OTP नहीं मिल पा रहा था। ABP Ganga ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था। परिषद के मुताबिक करीब 6 से 7 हजार ऐसे अभ्यर्थी थे जो मोबाइल नंबर की वजह से आवेदन नहीं कर पा रहे थे।
और अब ABP Ganga की खबर पर मुहर लग गई है। बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने इस खबर की पुष्टि की है। बेसिक शिक्षा परिषद ने अब मोबाइल के करेक्शन की इजाज़त दी है। कल रात 12 बजे तक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक लाख छियालीस हज़ार साठ अभ्यर्थियों ने ये परीक्षा पास की थी।